Is Baar आज प्रस्तुत है श्री Himanshu Joshi की हिंदी कहानी का रेडियो नाट्य रूपांतर। रेडियो नाट्य रूपांतर श्री Shailendra ने किया है। तो सुनिए नाटक Is Baar.
राम नाम कलि अभिमत दाता, हित पर लोक लोक पितु माता। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। नाम जपत प्रभु कीन प्रसादो, भक्त शिरोमणि भय प्रहलादो।
अत्ती की अम्मा, आज तुम्हारा पूजा का कार्यक्रम कुछ ज्यादा ही लंबा चल रहा है। कोई त्योहार तो नहीं है आज?
जय सिया राम, जय सिया राम। कोई त्योहार व्यवहार ना है और पूजा भी उतनी चली है जितनी रोज चले। असल बात जे अत्ती के बाबूजी कि तुमको चाय की तलब लगी होगी, सो पूजा लंबी लग रही है।
<laughs> सुनो, एक कप चाय मिल जाती तो सुबह वाली चाय गर्म नहीं थी।
अब बहाने ना बनाओ, चाय चाहिए सब बनाए देते हैं।
<laughs>
आए प्रभु, इस गठिया ने तो हमें किसी मतलब का ना रखा।
तुम्हारी बेटी तुम्हारे लिए अमेरिका से इतनी बढ़िया दवा लाई है, उसे नियम से खाया करो।
ए, पगली है बिटिया तो, जब देखो अम्मा बाबूजी की चिंता। भले ही सात समंदर पार अमेरिका में रहती है, पर प्राण इसके दिन रात यहीं अटके हैं, हम में और तुम में।
हम्म, भूल गई अत्ती की अम्मा। जब अत्ती छोटी थी तो तुम शिकायत किया करती थी कि भगवान ने एक ही संतान दी और वो भी लड़की।
अब देखो तुम सुबह सवेरे हमें चढ़ाओ मत ही।
<laughs> अच्छा अच्छा, अब चाय बना दो जल्दी से।
हाँ
और हाँ, अत्ती माँ के लिए भी बना देना, मैं जगाता हूँ।
ना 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 ना, सोने दो बिटिया को, आराम करने दो जी भर के।
हाँ, क्यों?
अम्मा, अम्मा, तुमने मुझे उठाया क्यों नहीं?
ओ बिटिया,
अचानक आँख खुली तो देखा साढ़े नौ बज रहे हैं।
अरे तो क्या हुआ?
<laughs> मैं तो सोती रह जाती ना दिन भर।
ओहो, तेरी अम्मा भी यही कह रही थी कि वहां अत्ती को काम से फुर्सत ही नहीं मिलती होगी।
हाँ। बाबूजी, यहाँ तो जब से आई हूँ अम्मा आराम के नाम पर मुझे हाथ पैर तक नहीं हिलाने देती।
लो सुन लो।
<laughs> इतनी सुस्त हो गई हूँ यहाँ आकर कि अभी तक अपना सामान भी ठीक तरह नहीं खोला।
<laughs>
दस दिन हो गए।
अरे बिटिया खुल जाएगा सामान अमान, जल्दी काहे किए तुझे हैं?
अरे कोई नहीं।
हम्म, कहीं ऐसा ना हो अम्मा कि जो चीजें यहाँ के लिए लाई हूँ वो मेरे साथ वापस अमेरिका चली जाएं।
अरे
<laughs>
<laughs> अच्छा अच्छा, खोल लीजो खोल लीजो सामान, मैं चाय बना कर लाती हूँ। पहले गर्मा गर्म चाय तो पी ले।
ओ, सुनो, मेरी चाय में चीनी कम डालना।
हाँ हाँ मालूम है, इतने बरस हो गए साथ रहते हैं, अब बताएंगे तुझे।
अम्मा ये ये लो।
हे भगवान, अब जे का लाइए।
मालिश वाला।
बारिश?
<laughs> सिर पर मालिश करने की मशीन।
अच्छा अच्छा।
<laughs> तुम्हारा सिर भारी रहता है ना, इससे एकदम हल्का महसूस करोगी।
हाँ, सिर तो बहुत भारी रहे बच्चे, मशीन उसीन से हमें तो डर लगे अत्ती बिट्टो। हाँ
लो सुन लो अपनी अम्मा की बात।
अरे मेरी भोली अम्मा, ऐसा कुछ नहीं है, मैं अभी तुम्हारी मालिश करके दिखाऊंगी।
ना बिट्टो, हम तो
<laughs> बाबूजी ये ये है आपके लिए लेग वार्मर्स।
हाँ बेटा। बड़े
जाड़ों में आपके पैर बहुत ठंडे रहते हैं ना।
इसकी क्या जरूरत थी बेटी?
और ए, एक मिनट एक मिनट, ए, <laughs> ये देखिए, ये है इलेक्ट्रिक ब्लैंकेट।
अब ये कैसा कंबल है बेटी?
बस इसे बिस्तर पर बिछाकर इसका स्विच ऑन करना है, फिर ठाठ से बिस्तर पर बैठकर गर्माई का आनंद लीजिए।
कंबल? अच्छा
अरे सुन सुन सुन, करंट तो नहीं लगता ना?
हम्म?
हाँ,
<laughs> नहीं बाबूजी, अरे करंट लगता तो एक से दूसरा कंबल नहीं बिकता।
पर तू
हाँ हाँ ये बात।
<laughs> हम्म,
जे बता, इतना सब कुछ लाने की जरूरत क्या थी, हैं?
हाँ ठीक तो कह रही है।
ज्यादा कहाँ लाई अम्मा?
लो जी, सुन लो बिट्टो की बात। अम्मा जे तुम्हारे लिए, बाबूजी जे तुम्हारे लिए, जे तुम्हारे लिए, जे तुम्हारे लिए, जे तुम्हारे लिए।
अम्मा
अरे कमरा भर दिया चीजों से, फिर भी कह रही है ज्यादा ना लाई।
अम्मा तुम भी बस।
अरे तेरी अम्मा ठीक कह रही है अत्ती।
मुझे अच्छा लगता है बाबूजी, बल्कि यूं कहूँ कि आप दोनों के लिए कुछ भी करने में मुझे बहुत सुख मिलता है।
जानता हूँ बेटी, तू हमारी बेटी ही नहीं बेटा भी है।
बाबूजी, बाबूजी, अम्मा, वहाँ न्यू जर्सी में मुझे आप लोगों की बड़ी चिंता लगी रहती है।
अरे ना ना बिट्टो ना, चिंता की क्या बात है, हैं? अरे हम दोनों बूढ़ा बूढ़ी के लिए तो ऊपर वाले का सहारा बहुत है।
हाँ भगवान भली करेंगे।
हाँ वो तो ठीक है अम्मा, अगर कानपुर से शीलू चाची को बुलवा लें तो कैसा रहेगा?
हाँ।
अरे बेचारी विधवा हैं, उन्हें भी दो रोटी का सहारा हो जाएगा और तुम लोगों को भी साथ मिल जाएगा।
अरे बिट्टो, कौन आ सके इतनी दूर से अपना घर बार छोड़ छाड़ के, हैं?
ओहो अम्मा, पूछने में तो कोई बुराई नहीं है ना। अब कानपुर में उनका है भी कौन? बाबूजी आप एक चिट्ठी तो लिख ही दीजिए।
हाँ बेटे। अच्छा बाबा लिख दूंगा।
अत्ती बिट्टो, एक बात कहें, हमारी माने तो अब अब तू ही वापस आ जा बिट्टो,
हम्म हम्म
हाँ बेटे।
बहुत दिन रह ली परदेश में।
अम्मा,
तेरी अम्मा को तो यही लगता है कि इसके पास रहकर तुझे जो सुख आराम मिल सकता है वो कहीं और मिल ही नहीं सकता।
अरे अपना घर तो अपना घर ही होवे है, हैं? वो कहे है ना कि जो सुख छज्जू के चौबारे सो बलख ना बुखारे।
न बुखार है।
हाँ
हाँ
वाह अम्मा।
अम्मा, क्या है कि मेरे प्रोफेशन में यहाँ इतनी अच्छी तनख्वाह मिल ही नहीं सकती। सोचती हूँ जब इतनी दूर गई हूँ तो कुछ अरसा तो वहाँ रहूँ ना, कुछ पैसा भी कमा लूंगी और वहाँ का एक्सपीरियंस होगा तो यहाँ भी अच्छी जॉब मिल जाएगी।
अच्छा बेटा, जैसा तू ठीक समझे। अरे जे स्वेटर किसके लिए लाई है?
ये बीरू भाई साहब के लिए, और ये देखो, ये सुधा भाभी के लिए परफ्यूम लाई हूँ।
अरे हाँ बिटिया, मैं तुम्हें बताना ही भूल गया, कल बीरू का फोन आया था, तुम्हें पूछ रहा था।
अच्छा। हाँ।
<laughs> आजकल में आएगा शायद।
अरे बहुत भला लड़का है, हर दस पंद्रह दिन में आके हाल चाल पूछ लेवे, ना तो फोन तो जरूरी कर लेवे। अब देखो ना जी कैसी अजीब बात है, जे बीरू हमारा सगा नहीं, हमारा संबंधी नहीं, फिर भी कितना अपना सा लगे है ना, है?
<laughs> अपनापन रिश्तेदारी का मोहताज नहीं होता अत्ती की माँ। अपनापन होता है भावना से, एहसास से और व्यवहार से।
अम्मा याद है कई बार तुम घर पर नहीं होती थी, तब सुधा भाभी मुझे अपने घर ले जाकर आ, आलू की टिक्कियाँ खिलाया करती थी। अरे इतनी टेस्टी बनाती थी कि मैं खाती ही जाती थी, खाती ही जाती थी।
अरे चुप हो जा, मुंह में पानी आ गया।
<laughs> अरे अब उससे मिलने जाइयो तो टिकिया खा कर ही आइयो।
अब तो आज शाम को ही जाती हूँ, कहीं बीरू भाई साहब पहले आ गए तो बहुत डांटेंगे।
हाँ जे ठीक है, डांट से बच के रहियो
हाँ।
मेरे हिस्से की भी खा के आना।
उसकी, बड़ा गुस्सा है।
आप भी भाई साहब कभी नहीं बदलेंगे, हर वक्त भाभी को छेड़ते रहते हैं।
और सुनाओ, क्या हाल है अतिमा मैडम?
बहुत बढ़िया।
हम्म, लेकिन तुमसे झगड़ा करना है।
हम्म,
ये बताओ कि इतने दिन से मिलने क्यों नहीं आई? दो हफ्ते हो गए तुम्हें आए हुए।
अब भाई साहब <laughs> क्या सफाई पेश करूं?
हम्म, क्या सफाई पेश करूं? <laughs> मैं डांट रहा हूं तो हंसे जा रही है।
<laughs> आप भी कमाल करते हो जी। इतने दिन बाद अत्ती मिली है, इसकी खैर खबर ली नहीं, लगे हो डांट पिलाने।
हाय हाय भाभी, तुम कितनी अच्छी हो मेरी।
अब और क्या मैं अब बस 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 बस, बहुत प्यार आ रहा है भाभी पर। हाँ हाँ।
<laughs> सचमुच दो हफ्ते हो गए मुझे यहाँ आए और इतने दिनों का पता ही नहीं चला। और वहाँ अमेरिका में हर दिन जैसे खत्म होने पर ही नहीं आता।
हम्म
काम के बाद जब आप अपने अपार्टमेंट में अकेले या छोटे से परिवार में सिमटे बैठे होते हैं ना, तो कभी कभी लगता है जैसे घड़ी की सुइयां रुक गई हैं।
हैं?
हाँ, रोज रोज ना टीवी देखना अच्छा लगता है, ना म्यूजिक सुनना, ना किताब में मन लगता है।
Really?
ज्यादातर एनआरआईज की यही प्रॉब्लम है।
पर ये लोग अपने जानकार परिचितों से मिलते जुलते क्यों नहीं? एक दूसरे के घर नहीं जाते क्या?
अरे समझिए भाई साहब, ना के बराबर।
अरे क्या?
रीजन है ना, जगहों की दूरियां बहुत हैं।
ओ
और इससे भी बड़ी वजह यह है भाई साहब कि हम भारतीय विदेश में जाकर भारतीयों की तरह कम, उन लोगों की तरह ज्यादा बिहेव करने लग जाते हैं।
ओह हाँ, that must be true. हाँ
<laughs> आपको एक मजेदार किस्सा सुनाऊं?
हाँ हाँ सुनाओ।
जरूर जरूर।
मेरे एक एनआरआई परिचित हैं, उनकी लड़की और दामाद पास के ही शहर में रहते हैं।
हम्म हम्म।
हम्म
अच्छा अच्छा।
एक बार वो बेचारे बगैर इत्तला किए उन लोगों के घर चले गए,
हम्म।
हो
तो बेटी छूटते ही बोली, पापा, this is not fair, आपको फोन करके आना चाहिए था।
ओ
अच्छा।
और कमाल देखिए, उसके पापा ने भी झट अपनी गलती मान ली।
<laughs> वो ये बड़ा गजब हो गया।
औरों की बात छोड़ो, अपनी बताओ, तुम्हें कैसा लग रहा है वहाँ?
ठीक ही लग रहा है भाभी, अच्छी जॉब है, आराम है, सारी सुविधाएं हैं।
हम्म।
<laughs> इन्हीं सब के लिए तो हम लोग बाहर जाते हैं। आ मुझे तो बस एक ही प्रॉब्लम है।
प्रॉब्लम?
अ, वो क्या?
अरे वहाँ कोई अपनी भाषा बोलने वाला नहीं मिलता।
ओह
हो।
तरस जाती हूँ भाभी किसी के साथ हिंदी में बात करने को।
हम्म।
हाँ, थोड़े दिन पहले ना मेरी एक मलयाली मित्र बनी है, गायत्री नायर।
ओह
अच्छा।
हाँ, टूटी फूटी हिंदी बोल लेती है और मैं ना मैं उससे मलयालम सीखती हूँ।
अच्छा अच्छा।
गुड।
अच्छा।
हाँ, लेकिन हमने तय कर रखा है कि हम एक दूसरे से अंग्रेजी बिल्कुल नहीं बोलेंगे।
ओह!
<laughs>
<laughs> ये अच्छा किया।
अच्छा भाई, तुम लोग बातें करो, मैं चाय लेकर आती हूँ।
आ भाभी भाभी, अरे आलू की टिक्कियाँ जरूर लाना।
हाँ हाँ हाँ। अरे अभी लेकर आती हूँ।
<laughs>
ये अच्छा किया, इसी बहाने मैं भी खा लूंगा भाई।
है?
हाँ <laughs> बड़ी मुश्किल से बनाती हो।
<laughs> भाई साहब, अम, मुझे कुछ कहना था आपसे।
हम्म हम्म फरमाइए फरमाइए।
आ, मुझे ना वहाँ अम्मा बाबूजी के लिए बहुत चिंता होती है।
अरे यार वो,
वो घर में अकेले रहते हैं ना, मैंने इसलिए राय दी उन्हें कि कानपुर से शीलू चाची को बुलवा लें। आप तो जानते हैं भाई साहब, आजकल कितनी वारदातें होती रहती हैं, दिल में डर बना रहता है।
अरे ऐसा डरने को कुछ नहीं है आतिमा। हाँ कभी कभार कोई हादसा हो गया वो अलग बात है।
लेकिन भाई साहब अब वो
हाँ हाँ ओके ओके। वैसे तुम्हारा सुझाव बुरा नहीं आती, घर में दो से तीन आदमी हो जाएंगे तो अच्छा ही होगा।
वही तो। अब भाई साहब आप भी जरा बाबूजी पर जोर डालिएगा, वो शीलू चाची को बुलवा ही लें।
Sure, I talk to them.
आ सुनिए, आप भी आप भी उन लोगों की खोज खबर लेते रहिएगा।
हाँ अरे वो तो मैं वैसे ही जाता हूँ भाई।
अभी तो कुछ दिन रहोगी ना आतिमा?
<laughs> हाँ भाभी, बस यही दो ढाई हफ्ते और।
अच्छा।
आय राम, मैं कैसे भूल गई।
क्या हुआ?
एक सेकंड एक सेकंड। ए <laughs> भाभी ये आपके लिए
हाँ।
ये
अरे
और बीरू भाई साहब ये आपके लिए।
ये अरे ये ये, ये क्या है?
ये ये क्या?
What is this यार?
अरे थोड़ा सा गिफ्ट
अच्छा अच्छा अच्छा, रिश्वत दे रही हो भाई।
है।
तब तो ताऊ जी और ताई जी का हाल पूछने जल्दी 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 जाना पड़ेगा।
ठीक है, मैं तो सस्ते में छूटी। <laughs>
अरे बेटा, पता ही नहीं लगा तू यहाँ थी, इतने दिन कैसे निकल गए। अच्छा ये ये किताबें अटैची में रखे दे रहे हैं, हैं?
हाँ हाँ मैं रख लूंगी अम्मा, तुम उठो मत ज्यादा।
नहीं कोई बात नहीं। अच्छा ये बेटा मिठाई तो रख ली ना, और वो पापड़?
हाँ अरे अम्मा रख ली है सब कुछ। अरे सब कुछ मैं कैसे भूल सकती हूँ यार।
अच्छा वो अचार मैंने देख इसमें यहाँ रख दिया
अत्ती बेटी,
अम्मा ये अचार।
है। हाँ
सब सामान पैक हो गया?
हाँ बाबूजी, हाँ बंद हो गया, बंद हो गया।
सुन, बीरू टैक्सी लेकर आता ही होगा।
अच्छा अब अम्मा वो सामान देखो सारा हो गया ना?
हाँ
हाँ सब ठीक है बिट्टू।
ए, बाबूजी आपने शीलू चाची के पास संदेशा भिजवाया कि नहीं?
हाँ। ओहो, मैं बात दिमाग से ही उतर गई। कल ही चिट्ठी लिखता हूँ।
ओ बाबूजी प्लीज प्लीज बाबूजी उन्हें बुलवा लीजिएगा ना।
हाँ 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 हाँ, लिख दूंगा भाई, लिख दूंगा।
अच्छा अम्मा, मैं हर हफ्ते चिट्ठी डाल दूंगी।
हम्म।
कोई बात हो, कोई ज़रूरत हो, फ़ौरन मुझे फ़ोन कर देना। मैं मैं जैसे भी हो चली आऊँगी। अम्मा, अम्मा, ये आंसू
ज़रूर पिछले जन्म में हमने पुण्य किए होंगे बिट्टो, जो हमें तुझ जैसी बेटी मिली। भगवान सबको ऐसी संतान दे।
अम्मा,
अच्छा बिट्टो, अपना अपना ख्याल रखियो वहाँ,
तुम लोग भी अपना ध्यान रखना।
तेरी चिंता लगी रहेगी बिट्टो।
अच्छा अम्मा।
सुनती हो, अत्ती बेटी की चिट्ठी आई है।
अच्छा बिट्टो की चिट्ठी तनिक पढ़ो तो।
अरे अपने हाल चाल तो उसने एक लाइन में लिखे कि मैं यहाँ अच्छी तरह से हूँ, बाकी सारी चिट्ठी में हमारे हाल पूछे हैं।
हाँ अच्छा,
आप लोग कैसे हैं, अपना ख्याल रखिएगा, फल रोज खाइएगा, बाबूजी कान में दवा जरूर डालते रहना, रात को सोने से पहले दरवाजे खिड़कियां सब चेक कर लिया करें, कोई घंटी बजाए तो पहले पूछ के तसल्ली करके तब दरवाजा खोलिएगा।
बच्चा समझे हमें।
अरे अरे ये लड़की भी बस वहां बैठी बैठी खामखा चिंता करती रहती है हमारी।
अरे चिंता तो करेगी ही, हमारे लिए तो वही बेटी वही बेटा।
हाँ,
अच्छा और क्या लिखा है अत्ती ने?
थोड़ी सी नाराजगी भी जाहिर की है।
किस बात पर?
अरे भाई हमने नौकर रख लिया ना, ये बात उसे पसंद नहीं आई।
पर क्यों? ये तो उसी की राय थी कि हम किसी को अपने साथ जरूर रख लें। अब देखो ना, सीलू ने ना तो चिट्ठी का जवाब दिया ना कोई खबर भेजी, तो भाई हमने सहारे के लिए नौकर रख लिया।
हम्म। <laughs> मगर उसका सोचना है कि आजकल नौकर रखना खतरे से खाली नहीं है।
हम्म
लिखा है, ये खबर देखकर तो आपने मुझे डरा ही दिया।
पता
देख ही रहे हैं कैसा माहौल चल रहा है, ऐसे में एक अनजान आदमी को घर में रखने की आपको क्या सूझी। हाँ, नौकर को हटा ही दें तो अच्छा है। <laughs> अत्ती की माँ, तुम्हारी क्या राय है, राम प्रसाद को हटाना ठीक होगा?
हाँ, बत्ती ने कुछ सोच समझ के ही जे बात लिखी होएगी। हाँ तो हटा ही देते हैं।
देखो जब से राम प्रसाद आया है तुम्हें भी कितना सहारा हो गया है, है कि नहीं?
हाँ, और नौकर आसानी से मिले भी ना है।
साहब, साहब चाय ले लीजिए। लीजिए माँ जी, आप भी पीजिए।
अरे राम प्रसाद, आज बिना कही चाय बना लाया।
रोज कहने का जरूरत नहीं माँ जी, एक दिन कहने से ही याद हो गया।
हम्म
हम्म, ये तो एकदम फीकी है, चीनी नहीं डाली।
चीनी डाला साहब, इतना सा डाला साहब, फीका तो लगेगा ही। डॉक्टर साहब ने आपको मीठा खाने से मना किया है ना।
अच्छा भाई, फीकी ही पी लेता हूँ।
<laughs> राम प्रसाद साहब के परहेज का ऐसे ही ध्यान रखा कर।
<laughs> माँ जी, वो डॉक्टर साहब ने कल मालिश का तेल दिया था ना, वो किधर है?
अरे वहीं रखा है मेज पर, तू क्या करेगा उसका?
माँ जी, आपके हाथ में और पैर में मालिश करना है।
तू तेल ले आ, मालिश वालिश रहने दे, मैं खुद ही कर लूंगी।
नहीं नहीं माँ जी, हम करेगा। उधर नेपाल में जब हमारा माँ को तकलीफ होता था ना, तो हम उसका भी मालिश करता था। हम अभी तेल लेकर आता है माँ जी, अभी लेके आता है।
सचमुच बहुत ही सीधा है जे लड़का तो।
तुमने उसे हटाने की बात तो की नहीं, अब कर लेना।
अब अभी नहीं, जब निकालने का पक्का इरादा होगा तभी करेंगे हम तो बात।
ठीक है, जैसी माँ बेटी की मर्जी। है? <laughs> हेलो,
हेलो बाबूजी, मैं अत्ती बोल रही हूँ।
अरे हाँ अत्ती बेटी, अरे सुनती हो अत्ती का फोन है। आ, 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 कैसी हो बेटी?
अच्छा
मैं तो ठीक हूँ, आप लोग ठीक है ना?
ठीक है।
पिछले हफ्ते लगातार दो दिन फोन ट्राई करती रही, किसी ने उठाया ही नहीं।
पिछले हफ्ते कहाँ गए थे हम लोग पिछले?
हाँ।
अरे मेरठ गए थे कि नहीं?
ओ, ओ हाँ हाँ बेटी, हम लोग मेरठ चले गए थे। वो कुसुम के लड़के की सगाई थी ना, बहुत जोर दिया उसने, इसलिए जाना ही पड़ा।
अच्छा अच्छा। और मुझे यहाँ टेंशन होती रही। अच्छा ये बताइए, शीलू चाची का क्या हुआ, आई क्या?
क्या कह रही है?
वो शीलू के बारे में पूछ रही है, रुको तो एक मिनट।
अच्छा हाँ हाँ,
आ, नहीं बेटी आई तो नहीं, पर आ जाएगी।
अच्छा ये तो बड़ी अच्छी खबर सुनाई आपने।
अरे हमें दो ना फोन आप।
और बाबूजी, नौकर को निकाल दिया ना?
अभी नहीं।
ओहो, तो कब निकालेंगे? आप लोग तो जानते बूझते हुए भी।
अच्छा अच्छा बाबा, नाराज मत हो, निकाल देंगे।
और बाबूजी, अम्मा कहाँ है, पास में ही क्या?
हाँ हाँ देता हूँ, लो बात करो।
हाँ फोन दीजिए।
हाँ हेलो, अरे बिट्टू कैसी है तू?
हाँ अम्मा। ठीक हूँ अम्मा।
है? अच्छा तेरी बहुत याद आवे बिट्टू, है अपना ख्याल रखियो।
मुझे भी। अम्मा आजकल वहाँ सर्दी बहुत हो रही होगी ना?
हाँ हाँ,
वो इलेक्ट्रिक कंबल बिछा रखा है ना बिस्तर पर?
अरे हाँ हाँ, तू हमारी फिक्र मत ही कर।
और दवा नियम से खाती रहना।
हाँ
अम्मा नौकर को फौरन हटा दो।
अच्छा।
एक अनजान आदमी को घर में रख के क्यों खतरा मोल ले रहे हो?
अरे बिट्टू अब फोन रख, पैसा बढ़ रहा होगा।
<laughs> अच्छा अम्मा, अच्छा रखती हूँ अम्मा।
अच्छा बिट्टू खुश रहे खुश रहे। रख दिया। सुनो
हाँ।
सुनो जी, तुम तो आज ही राम प्रसाद को जवाब दे ही दो।
<laughs> लगता है अत्ती ने तुम्हें ज्यादा ही डरा दिया।
हाँ वो कुछ गलत भी ना कह रही। अब देखो ना, हम दोनों घर में अकेले रहे हुए हैं, अपनी हिफाजत का तो हमें ही ध्यान रखना चाहिए कि नहीं?
हाँ वो तो है।
उस दिन वो मल्होत्रा जी तुम्हारे सामने ही तो बता रहे थे कि कैसे उनके पड़ोस में किसी ने दिन दिहाड़े बूढ़े और बुढ़िया को मार दिया और सारा सामान उठा के ले गया। पुलिस को तो उनके पुराने नौकर पर ही शक है।
अरे भाई जरूरी नहीं कि नौकर ने ये सब किया हो।
लेकिन थोड़े दिन पहले कहीं और भी तो ऐसा ही हुआ था, वहां भी तो नौकर ने कबूल किया था। अरे तुम्ही ने तो अखबार में पढ़कर सुनाया था हमें।
अरे हाँ याद आ गया, नौकर ने ही पैसे के लालच में उनकी हत्या कर दी थी।
इसीलिए तो हम कहते हैं कि संभल के चलना चाहिए हमें। देखो जी, हम तो आज ही राम प्रसाद का हिसाब किए देते हैं। हाँ हाँ।
हाँ ठीक है।
कौन?
माँ जी हम हैं राम प्रसाद, दरवाजा खोलिए माँ जी।
राम प्रसाद, इसे तो हम काम से हटाए चुके हैं, जेब यहाँ क्यों आया है? कोई ऐसा तो ना है कि इसने आज अत्ते के बाबूजी को बाहर जाते देख लिया और अ, अभी साहब घर में ना आए, क्या काम है तुमको?
माँ जी। <laughs> माँ जी साहब तो इधर ही खड़े हैं हमारे पास।
है?
दरवाजा खोलो अत्ती की माँ।
<laughs> नमस्ते माँ जी,
ये हाथ में थैले कैसे रे तेरे राम प्रसाद?
आपका ही सामान है माँ जी।
हाँ हाँ ले लो। मैं बाजार में खरीदारी कर रहा था कि ये राम प्रसाद मिल गया। ना ना करते हुए भी मेरे हाथ से थैले छीन लिए और चला आया यहाँ पहुँचाने।
हाँ, आप बोलिए माँ जी, साहब सामान उठा के लाएंगे और हम देखता रहेंगे। साहब को अब बोझा नहीं उठाना चाहिए।
अरे बोझा कहाँ उठाता हूँ रे, बाजार से यही हल्का फुल्का सामान ले आता हूँ बस।
माँ जी हम अब आपका घर में काम नहीं करता तो क्या हुआ, आप फिर भी हमको बोलेगा हम बाजार से सब कुछ ला देगा, दूसरा कोई काम होगा वो भी कर देगा माँ जी, हम इधर आता रहेगा माँ जी।
अरे नहीं नहीं राम प्रसाद, हमें ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है।
नहीं, हाँ
जरूरत है साहब जी।
हाँ?
अच्छा साहब जी नमस्ते। नमस्ते माँ जी, हम जाते हैं।
ये लड़का भी अजीब है, बड़ी मुश्किल से तो इसे निकाले थे, फिर भी हमारा पीछा ना छोड़ रहा, किसी ना किसी बहाने यहाँ चला आवे।
क्यों भाई?
सुनो जी, कहीं इसके मन में कोई खोट ना हो।
हम्म। <laughs> अरे ये तो भगवान ही जाने, पर राम प्रसाद को देखकर ऐसा लगता तो नहीं।
हाँ, यूं तो बहुत सेवा करे, पर उसके मन में क्या है जे हम कैसे जान सकें। अब तो भगवान का ही आसरा है, चलें थोड़ी रामायण बांच लें।
अतिमा, हे अतिमा, पहचाना मुझे?
अरे कृष्णा, तुम यहाँ अमेरिका में?
हम्म, हम्म। क्यों भाई, तुम यहाँ इतने सालों से अड्डा जमाए बैठी हो और हम चार दिन के लिए भी नहीं आ सकते?
<laughs> नहीं भाई, ऐसी बात नहीं है।
मेरी आंटी रहती है यहाँ।
अच्छा, अ, तुम अभी रहोगी ना कुछ दिन?
कुछ दिन यार, पूरे तीन महीने रहूंगी। <laughs> अपनी मासी के पास आई हूँ, किसी ऐरे गहरे के पास नहीं।
वाह। <laughs> और सुनाओ, दिल्ली के क्या समाचार है भाई?
अरे भाई वही मौज मस्ती एज यूजुअल।
<laughs>
<laughs> लेकिन आजकल एक नई प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है दिल्ली में।
क्यों, क्या हुआ भाई?
You know nuclear families हैं और डोमेस्टिक हेल्प की ज़रूरत तो रहती है ना, और नौकर रख लो तो कोई भरोसा नहीं, कब लूट पाट कर मार कर चले जाएं, खासकर ओल्ड कपल्स हो।
हम्म।
और भाई साउथ दिल्ली में तो और भी बुरा हाल है, रोज ही अखबारों में ये सब पढ़ने को मिलता है।
Krishna, I am sorry, मैं ज़रा जल्दी में हूँ।
हम्म?
मैं तुमसे फिर मिलूंगी। है मैं मैं जल्दी ही तुमसे बात करूंगी।
क्या हुआ अतिमा? सुन तो सही।
बाय।
ये अतिमा को अचानक क्या हो गया?
हेलो,
हेलो भाई साहब, मैं अतिमा बोल रही हूँ।
अरे अतिमा, हाँ क्या बात है?
भाई साहब माफ कीजिएगा, आपको नींद से जगा रही हूँ। वहाँ तो आधी रात होगी ना।
अरे हमारे जगने जगाने की बात छोड़ो, तुम अपनी बात कहो।
वो भाई साहब, वो
अरे क्या हुआ, कुछ कहो भी, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? सब खैरियत तो है ना?
यहाँ तो सब ठीक है भाई साहब, मुझे वहाँ की चिंता खाई जा रही है। कल से कई बार बाबूजी को फोन किया, लेकिन हर बार एंगेज मिलता है।
अरे तो इसमें परेशानी की क्या बात है, एंगेज हो भी सकता है।
अरे तो सारे दिन सारी रात एंगेज रहेगा क्या? बाबूजी और अम्मा दो ही तो हैं अकेले, फोन बिजी रहने का तो सवाल ही नहीं उठता।
अरे बिजी ना सही, खराब हो गया होगा। यहाँ तो आए दिन सड़कों की खुदाई होती रहती है, केबल डाउन होना आम बात है।
अब भाई साहब मैं आपको कैसे समझाऊं, मेरी सहेली आई हुई है दिल्ली से, बता रही थी कि आए दिन कोई ना कोई दुर्घटना होती रहती है, खासकर साउथ दिल्ली में। अब तो शीला चाची भी नहीं है ना उनके पास।
अच्छा अच्छा, तुम परेशान मत हो, मैं सुबह वसंत विहार जाकर पता लगाता हूँ। कल रात मुझे फोन कर लेना।
ओ नहीं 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 भाई साहब, रात तक नहीं रुकूंगी, आठ दस घंटे बाद ही आपको फोन कर लूंगी मैं।
अच्छा ठीक है ठीक है, जैसा तुम चाहो कर लेना। Okay bye.
Okay.
बस बस हद हद करती है।
<laughs> वो तो बहुत परेशान थी।
अरे बीरू, Is Baar तो आंधी में पेड़ गिरने से हमारा फोन खराब हुआ है, लेकिन कई बार ये बिना वजह के भी खराब हो जाता है।
<laughs> अरे मैं भी अत्ती को यही समझा रहा था ताऊ जी, लेकिन वो फोन न मिलने की वजह से कुछ बहुत ही ज्यादा परेशान हो गई थी।
अरे ये तो आम सी बात है हमारे लिए। वो तो यूं ही परेशान हो जाती है।
अब ताऊ जी, दूर रहने पर चिंता तो बढ़ ही जाती है।
अरे मैं समझता हूँ बीरू, वहां सबको यही लगता है कि हिंदुस्तान में बड़ी मारकाट मची है, कोई अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं करता।
हाँ लगता है कुछ ऐसी फीलिंग है उन्हें हमारे बारे में।
और इन अखबार वालों ने भी मुसीबत कर रखी है। जिस दिन दस पंद्रह के मरने की खबर नहीं छाप लेते ना, वो दिन ही नहीं होता उनके लिए। और यही खबरें विदेश में जाती हैं। वहां रहने वाले भारतीयों को लगता है पता नहीं देश में क्या क्या हो रहा है।
हम्म
खैर छोड़ो, अति का फोन आए तो कह देना सब ठीक ठाक है, कल तक हमारा फोन भी ठीक हो जाएगा।
जी हाँ, मैं कह दूंगा। अच्छा ताऊ जी, मैं चलूंगा।
<laughs> अच्छा बेटा, नमस्कार।
नमस्कार।
अरे जल्दी फ़ोन उठाओ, अतिमा का होगा, इतनी रात गए तो वही फ़ोन करती है।
हेलो,
हेलो, आप आतिमा अग्रवाल के पापा बोल रहे हैं?
जी हाँ, आप कौन बोल रही हैं?
आ, मैं गायत्री नायर हूँ, आपकी बेटी की फ्रेंड।
कहिए, कैसे फोन किया? अतिमा कहाँ है?
आतिमा हॉस्पिटल में है।
हैं?
क्या हुआ? क्या?
पिछले हफ्ते सा, उसके साथ एक दुर्घटना हो गई थी।
दुर्घटना हो क्या? क्या क्या हो गया? अरे जल्दी बताओ बेटी।
आ, आ, वो न्यूयॉर्क से लौट रही थी, किसी ने उस पर हमला कर दिया।
हाँ हाँ, ओफो, किसी ने हमला कर दिया उस पर।
किस पर? अतिमा पर?
आप कैसी है हमारी बेटी?
ठीक तो है ना?
घबराइए नहीं पापा, she is improving. दो तीन दिन में घर आ जाएगी, चिंता की कोई बात नहीं। मैं हूँ उसके पास, उसके घर आती आपसे बात कराऊंगी।
हाँ,
अच्छा, फोन रखती हूँ। ओके, नमस्कार।
अच्छा।
अत्ती को क्या हुआ? हम बताओ ना मुझे।
अरे किसी ने उस पर हमला कर दिया है। हे ईश्वर, ये क्या हो गया? आती तो कहती थी वहां इतनी सुरक्षा है, फिर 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 ये सब कैसे हो गया? प्रभु प्रभु, हमारी अत्ती की रक्षा करना प्रभु।
सुनो सुनो, अगर अत्ती यहाँ ना आ सके तो अरे हम ही चले उसके पास। टिकट कटाओ ना जल्दी से अमेरिका जाने का, बच्ची को जाने के साथ।
ठीक है, यही ठीक रहेगा अत्ती की माँ। लो, तुम्हारी अत्ती की चिट्ठी आई है।
अरे इतना बड़ा हादसा हो गया, हमें अमेरिका आने से भी मना करवा दिया। चिंता ही लगी रहे, जरा जल्दी पढ़ के सुनाओ ना क्या लिखा है चिट्ठी में।
हाँ हाँ, आ, सुनो, अम्मा बाबूजी प्रणाम।
हाँ
मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, पहले जैसी चलने फिरने लगी हूँ।
हाँ हाँ।
लेकिन हाँ, मेरे साथ हुए हादसे ने मुझे कुछ सोचने पर मजबूर ज़रूर कर दिया है। चिंता की कोई बात नहीं, आप लोग अपना ख्याल रखना।
हे प्रभु, तेरा लाख लाख धन्यवाद। तेरी माया अपरंपार है, तूने हमारी बच्ची को नई जिंदगानी दे दी। हे प्रभु।
हे प्रभु, कौन होगा इस वक्त? ठहरो मैं देखता हूँ।
हाँ।
अरे अत्ती बेटी तू है?
बाबूजी!
अरे न तार न चिट्ठी, अरे यूं बिना बताए।
सरप्राइज़ सरप्राइज़!
शाबाश शाबाश, अरे वाह, अरे आजा आजा, अरे अपनी अत्ती आ गई है।
कौन आया है? अत्ती किसी आवाज लग रही है। अम्मा, अत्ती बिट्टो, बोले मेरी बिट्टो कैसी है तू?
कैसे हो अम्मा तुम? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुम कैसी हो?
है मैं ठीक बिट्टो, तुझे देख के ठंडक पड़ गई कलेजे में।
हाँ बेटी, हाँ, अरे बोल ना बेटी बोल।
अम्मा बाबूजी, खुशखबरी दूं आपको? <clears throat> मैं वापस आ गई हूँ हमेशा के लिए।
हाँ, हाँ?
अच्छा
सच कह रही हो?
बिल्कुल सच कह रही हूँ बाबूजी।
जे तो तूने बहुत ही अच्छा किया बिट्टो, बहुत ही अच्छा किया जी, खुश कर दिया तूने।
पर बेटी, मैं अचानक ये फैसला।
अचानक नहीं बाबूजी, बहुत सोच समझ कर तय किया है।
हम लोग ज़्यादा पैसा कमाने के लिए देश छोड़कर चले जाते हैं, पैसा कमा भी लेते हैं, <laughs> लेकिन अम्मा बहुत कुछ ऐसा है जो अपने देश में ही मिल सकता है, विदेश में कभी नहीं।
हाँ बेटी वो तो है।
भाई हाल की घटना से मेरा तो मोह भंग हो गया। और बाबूजी हादसे तो कहीं भी हो सकते हैं, है ना?
हाँ हाँ वो तो है।
हाँ बिट्टो, और भगवान ना करे कभी ऐसा हो भी जाए तो कम से कम अपने देश में हम अपनों के बीच में तो है ना।
बिल्कुल अम्मा, मैंने इसीलिए तय किया है अब अपनी मिट्टी में अपने लोगों के बीच रहूंगी। <laughs> ठीक किया ना बाबूजी?
अरे हाँ बेटी बिल्कुल ठीक किया।
गुड।
सियानी हो गई बिट्टो है।
अम्मा अम्मा अब सुस्ती नहीं चलेगी, मेरे लिए कढ़ी चावल जरूर बनाना आज, बहुत दिन से नहीं खाए।
अरे हाँ हाँ।
और साबूदाने के पापड़ भी तेरे फेवरेट हैं।
आपके भी, आपके भी।
और मेरे भी फेवरेट।
चलो चलो हो जाए फिर।
Is Baar अभी आप श्री Himanshu Joshi की हिंदी कहानी का रेडियो नाट्य रूपांतर सुन रहे थे। रेडियो नाट्य रूपांतर श्री Shailendra ने किया। नाटक के निर्देशक थे Sudarshan Kumar, प्रस्तुतकर्ता Shobhakant Rai और प्रस्तुतिकरण सहायक Mehfooz Hasan. नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे Shyam Arora, Suchitra Gupta, Yogendra Tiku, Harsh Bala, Ashok Malkani, Kumkum Jain, Sunita Thukral और Pratibha Sharma. ये नाटक केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा तैयार किया गया और आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र से प्रसारित किया गया।